तो आज का इस वीडियो के अंदर हम लोग बात करेंगे गुड लॉक के बारे में कि वनी वाई 6.0 में गुड लॉक में क्या कोछ नहीं चैंजस और फीचर्स एड होने वाले हैं दोस्तों तो वीडियो को अंतर तक देखेगा और लाइक कर दिजिएका इस वीडियो को लाइक सब्सक्राइब करके बेल आइकन को जरूर से प्रेस कर दिजिएका नमस्कार दोस्तों मेरा नाम है प्यूश और आप देख रहे हमारा यूट्यूब चैनल तो चलिए आज का यह वीडियो शुरू करते हैं तो सैमसंग ने वन यूवाई 5.1.1 के साथ एक ने मोड्यूल जो कि अभी सिर्फ फोल्डवल डिवाईस के लिए अवलेवल है तो यह जो मॉड्यूल है वन यूवाई 6.0 में भी अवलेवल होने वाला है और गुड़ लॉक जो है वो हमें एज लाइटिंग प्लस का सपोर्ट देने वाला है बहुत ही जल्द अपडेट के थूँ तो फीचर है साउंड असिस्टेंट में तो यहां पर जो फॉल्यूम पैनल को किस्टमाईज करने का हमें ऑप्शन देखने को मिलता है तो इसमें कुछ और नए इंप्रूमेंट्स होने वाले हैं कुछ नए चेंजस करने वाला है सैमसंग नए गुड़ लॉक के अपडेट में जो कि बेसिकली वन यूवाई 6.0 के साथ होने वाला है लास्ट है हमारा वंडर लैंड पे जो कि यह है यहां पर हाली में फीचर रोल आउट किया गया है क्रियेट इफेक्ट इन लॉक स्क्रीन तो यहां पर लॉक स्क्रीन में आप इफेक्ट्स अपलाई कर सकते हैं तो यह यहां पर जो है वो और भी चिंजस होने वाले हैं यहां पर ऑल्वेज ओन डिस्प्ले में कुछ नए फीचर आने वाले हैं किस्टमाइज करने के लिए वंडर लैंड की मदद से इसके अलाबा यहां पर लॉक स्क्रीन में और भी काफी सारे चिंजस होंगे और आप कर वर्जन आने वाला है 1UI 6.1 उसके साथ हमें काफी सारे गुड लॉक में और भी चेंजस देखने को मिलने वाले हैं इसके अलाबा नाइस कैच में भी कुछ इंप्रूब्मेंट्स करेगा सैमसंग तो यह कुछ चेंजस होने वाले हैं सैमसंग की तरफ से इसके अलाबा बता नहीं हो जाती है या फिर अपडेट आता है तो आपको मेरे चैनल पर इंफॉर्मिशन दखने को मिल जाएगी तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को जरूर से प्रेस कर दिजिएगा मैं मिलता हम आपसे नेक्स्ट वीडियो में दबता के लिए जैहिंद वंदे मा कर दो आत्रम